नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड में JSSC पेपर लीक की एक और जांच तेज हो गई है, वहीं दूसरी ओर इस पर राजनीति भी गर्म है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने दावा किया है कि पेपर लीक में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन शामिल है और पूरे मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए। पेपर लीक के खिलाफ गुरुवार को रांची में बीजेपी के युवा मोर्चा ने राजभवन के बाहर धरना दिया, जहां बाबूलाल मरांडी ने कहा कि मैं शुरू से कह रहा था कि इतना बड़ा पेपर लीक का घोटाला बिना मुख्यमंत्री कार्यालय की संलिप्तता के बगैर नहीं हो सकता है। आज यह बात साबित हो रही है। इधर रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ ने गुरुवार को इस मसले को लोकसभा में उठाया और कहा कि JSSC कैंडिडेट का एडमिट कार्ड हेमंत सोरेन के करीबी के घर से मिलना गंभीर विषय है। वहीं मामले की जांच एसआईटी ने शुरू कर दी है। गुरुवार को रांची पुलिस की एसआईटी ने तीन लोगों को हिरासत में लिया है। इनमें एक की स्पष्ट संलिप्तता सामने आ रही है, जिसकी जांच की जा रही है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि बातें मैं शुरू से कह रहा था, लेकिन ईडी ने हेमंत सोरेन की रिमांड अवधि बढ़ाने के लिए पाँच सौ उनचालीस पन्नों की जो जानकारी कोर्ट में दी है, उसमें लिखा गया है कि हेमंत के करीबी मित्र आर्किटेक्ट विनोद सिंह के मोबाइल और घर से छात्रों की बड़ी संख्या में एडमिट कार्ड बरामद हुए हैं, जिन्हें पैसे लेकर बहाल किया जाना था। मामले की गंभीरता को देखते हुए सीएम चंपाई सोरेन को मामले की जांच सीबीआई से कराने की अनुशंसा करनी चाहिए। इसे लेकर बाबूलाल मरांडी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर भी पोस्ट किया है। उन्होंने लिखा, सभी जानते हैं कि विनोद सिंह कौन है। वह देश विदेश की सपरिवार यात्रा में हेमंत सोरेन के साथ साये की तरह चलता है। अब ये बात सामने आ गई है कि दलाल विनोद के साथ मिलकर हेमंत सोरेन ने न सिर्फ जमीन लूटी है, बल्कि माड़ भात खाकर नौकरी की तैयारी करने वाले इन गरीब बेरोजगार छात्रों को भी लूटा है। इससे बड़ी बेशर्मी क्या हो सकती है कि कोयला, लोहा, पत्थर, बालू और जमीन बेचने वाले हेमंत ने गरीबों की नौकरियां भी बेच दी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।